हाय, dusri shadi karne par जा सकती है नौकरी। अगर कोई सरकारी कर्मचारी है और उसने दूसरी शादी कर ली है तो क्या उसकी नौकरी जा सकती है? तो इस पर Allahabad high court का बहुत ही अहम फैसला है और आइए आज की इस video me hum इसी बारे में जान लेते हैं। सो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Rahul Singh और आप देख रहे हैं AdvoHelpus। दोस्तों, Allahabad high court ने कहा है कि अगर किसी सरकारी सेवक ने पहली पत्नी के रहते हुए दूसरी शादी कर ली है तब भी उसे नौकरी से बर्खास्त नहीं किया जा सकता है। हाईकोर्ट ने हाल ही में एक सरकारी कर्मचारी की पहली शादी के अस्तित्व में रहने के दौरान दूसरी शादी करने के आरोप में उसकी बर्खास्तगी को रद्द कर दिया। कोर्ट ने याचिकाकर्ता के तर्क में योग्यता पाते हुए कहा कि सजा अन्यायपूर्ण है क्योंकि कथित दूसरी शादी पर्याप्त रूप से साबित नहीं हो सकी है। जस्टिस क्षितिज शैलेंद्र ने आगे कहा कि कर्मचारी ने भले ही दूसरी शादी कर ली हो, उसे नौकरी से बर्खास्त नहीं किया जा सकता है क्योंकि यूपी सरकारी सेवक आचरण नियमावली के नियम उनतीस में सरकारी कर्मचारी की दूसरी शादी के मामले में केवल मामूली सजा का प्रावधान है। दोस्तों, कोर्ट ने तथ्यात्मक और कानूनी प्रस्ताव पर विचार करते हुए, जैसा कि हिंदू विवाह अधिनियम 1955 और भारतीय साक्ष्य अधिनियम 1872 में बताया गया है और इस न्यायालय या प्राधिकारियों के समक्ष कोई अन्य सामग्री नहीं है। दोस्तों, आगे कोर्ट ने कहा कि मेरा मानना है कि पहली शादी के अस्तित्व के दौरान दूसरी शादी करने का अनुमान लगाकर याचिकाकर्ता को दंडित करना तथ्य और कानून के अनुरूप नहीं है। यहाँ तक कि जब सरकारी कर्मचारी की ओर से उपरोक्त कृत्य स्थापित हो जाता है तब भी उसे केवल मामूली दंड ही दिया जा सकता है, बड़ा दंड नहीं। दोस्तों, अब ये जानते हैं कि मामला क्या है। तो दरअसल याचिकाकर्ता को 8 अप्रैल 1999 को जिला विकास अधिकारी बरेली के कार्यालय में बतौर प्रशिक्षु नियुक्त किया गया था। विवाद तब खड़ा हुआ जब आरोप लगाए गए कि उसने दूसरी शादी कर ली है, जबकि वह पहले से शादीशुदा है और वह शादी चल रही है। इसके बाद याचिकाकर्ता पर कदाचार का आरोप लगाते हुए उसके खिलाफ आरोप पत्र जारी किए गए और बाद में बर्खास्त कर दिया गया। हालांकि कर्मचारी ने अपनी दूसरी शादी से इनकार किया। याचिकाकर्ता ने दावा किया उसे बर्खास्त करने से पहले कोई उचित जांच नहीं की गई। उसकी विभागीय अपील भी सरसरी तौर पर खारिज कर दी गई। बाद में कर्मचारी ने हाईकोर्ट का दरवाजा खटकाया, जहां उसकी बर्खास्तगी को रद्द कर दिया गया। तो ये Allahabad high court का फैसला है और इसके अनुसार अगर कोई सरकारी कर्मचारी है और यदि वह कोई दूसरी शादी कर लेता है, पहली शादी के अस्तित्व में होने के बावजूद भी उसको नौकरी से निकाला नहीं जा सकता है। और I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और मिलता है नेक्स्ट video में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।